हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है Ashish Pandey. आज हम बात करने वाले हैं ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं क्या होती हैं, इनकी परिभाषाएं क्या होती हैं, इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल कौन से हैं जो आपके board exam ओं में पूछे जाते हैं, जो आपके NCERT के हैं। बेटा पूरा का पूरा टॉपिक हम यहां पर कवर करने वाले हैं। ये सीरीज है कॉन्सेप्ट बूस्टर सीरीज, जिसमें हम बेटा कॉन्सेप्ट को बूस्ट कर रहे हैं। हमने पहले ही पूरी की पूरी साइंस के लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, कहीं पर किसी को कोई दिक्कत हो वहां से जाकर देख सकता है। कॉन्सेप्ट बनाना है, कम समय में बनाना है, बेटा यहां से देखो, कभी कोई दिक्कत होगी ही नहीं। आइए बात करते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं क्या होती हैं और ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं क्या होती हैं। बेटा ऊष्माक्षेपी का मतलब यह है कि जब भी अभिक्रियाएं होंगी, आपको पता है अभिक्रियाएं अभिकारक और उत्पाद से मिलकर बनी होती हैं। जब अभिकारक से उत्पाद बनेंगे तो बेटा उत्पाद के साथ साथ यहां पर बेटा हीट भी बनेगी, यहां पर बेटा ऊष्मा भी बनेगी। तो इस तरीके की रिएक्शन को हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं कहते हैं। यानी वह रिएक्शन, यानी वह अभिक्रियाएं जो उत्पाद के साथ साथ ऊष्मा भी रिलीज करती हैं, ऊष्मा भी निकालती हैं, उनको हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं कहते हैं। और वह अभिक्रियाएं जो अभिकारक के साथ साथ हीट को एब्जॉर्ब करती हैं, बेटा यहां पर हीट लग जाएगी, यहां पर हीट एब्जॉर्ब हो जाएगी, हीट का अवशोषण हो जाएगा और फिर प्रोडक्ट बनेगा। तो बेटा हीट अगर एब्जॉर्ब हो गई है तो जो प्रोडक्ट बनेगा, जो उत्पाद बनेगा, उत्पाद ठंडा हो जाएगा, उत्पाद कूल हो जाएगा। यानी यहां पर जो भी उत्पाद बनेगा कूल कूल बनेगा, यहां पर जो भी उत्पाद बनेगा हॉट हॉट बनेगा, क्योंकि यहां पर हीट रिलीज हो रही है और यहां पर हीट एब्जॉर्ब हो रही है। ये तो इसके कॉन्सेप्ट थे। आइए इसकी परिभाषाएं पढ़ते हैं, आइए इसकी परिभाषाएं पढ़ते हैं और इसी कॉन्सेप्ट को जो मैंने यहां पर आपको समझाया परिभाषाओं से समझाता हूं। आ जाओ बेटा, यह है ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाओं की परिभाषाएं। देखो ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा उत्पन्न हो, बेटा जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा उत्पन्न हो उसे हम क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं कहते हैं। और यहां पर बेटा प्रोडक्ट का ताप बढ़ जाता है, उत्पाद का ताप बढ़ जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है बोर्ड के लिए। उत्पाद का ताप क्यों बढ़ता है? क्योंकि उत्पाद के साथ साथ ऊष्मा रिलीज होती है, ऊष्मा निकलती है। आइए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल की बात करते हैं जो आपके board exam ओं में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। बेटा प्राकृतिक गैस का जलना या प्राकृतिक गैस का दहन, तो बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। प्राकृतिक गैस पहली बात किसको कहते हैं? बेटा प्राकृतिक गैस बोलते हैं मीथेन को, CH4 को। CH4 का जब दहन होता है तो वो ऑक्सीजन के साथ मिलती है और बनाती है बेटा कार्बन डाइऑक्साइड, और बनाएगी क्या, वाटर, और साथ ही साथ में बेटा यहां पर हीट यानी ऊष्मा का भी उत्सर्जन होगा, हीट भी यहां से निकलेगी, हीट निकलेगी। बेटा जब तुम कोयले को जलाते हो तो हीट निकलती कि नहीं निकलती है? हम तापते हैं कि नहीं तापते कोयले को जलाकर? तो वो भी ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं भी हैं, यानी हम लोग ताप सकते हैं। क्यों? क्योंकि तापमान यहां पे बढ़ बढ़ जाता है, तापमान बढ़ेगा प्रोडक्ट का बेटा, तो तापने के काम में तो आएगा ही आएगा। बेटा इस एग्जाम्पल को देखें, अगला एग्जाम्पल क्या बोलता है, श्वसन के बारे में। बेटा जब श्वसन हो रहा होता है तो ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है, कंबाइन होने के बाद वो बनाता है बेटा कार्बन डाइऑक्साइड और बनाता है बेटा वाटर। ऐसे ही रिएक्शन आपको एज it याद कर लेना है, नहीं याद है स्क्रीनशॉट ले लो, याद करते रहो बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, लगातार इस चीज को याद रखो और ग्रुप से जुड़ जाओ, ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, ग्रुप से जुड़ जाओ, वहां पर ये सब नोट्स मिलती रहेंगी तुम लोगों को, वहां पर नोट्स मिलती रहेंगी बेटा। तो ये बहुत ही ज्यादा एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट था। यहां पर भी बेटा क्या होगा, यहां पर भी बेटा हीट निकलेगी, हीट निकलेगी, हीट का उत्सर्जन होगा। क्या होगा, हीट का उत्सर्जन होगा। तो बेटा ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट था। अभी यही एग्जाम्पल फिर से मिलेगा, बस क्या डिफरेंट हो जाएगा बेटा कि ये वाला, ये जो अभिकारक है ये इधर चला आएगा, उत्पाद इधर चला जाएगा, तो पूरी की पूरी रिएक्शन बदल जाएगी। अभी आगे आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। बेटा ये जो एग्जाम्पल मैं बताने जा रहा हूं ये most of the important example है आपके किसके लिए, board exam के लिए सबसे ज्यादा बार पूछा गया है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट रटा होना चाहिए एग्जाम्पल। कौन सा एग्जाम्पल सर रटा होना चाहिए, आ जाओ समझाता हूं बेटा, जरा ध्यान से समझना कि कौन सा एग्जाम्पल रटा होना चाहिए। बेटा बिना बुझे हुए चूने का फार्मूला क्या होता है, बिना बुझे हुए चूने का फार्मूला होता है CaO, और बुझे हुए चूने का फार्मूला होता है CaOH का होल ट्वाइस बेटा, ये फार्मूला होता है। हमें पढ़ना है बुझा हुआ चूना कैसे बनेगा। तो बेटा बुझा हुआ चूना बनाना है तो बिना बुझा हुआ चूना ले आओ। ये है क्या, ये है बिना बुझा हुआ चूना, इसको हम कैल्शियम ऑक्साइड भी बोलते हैं, लिख लो, इसको हम कैल्शियम ऑक्साइड भी बोलते हैं। जब हम कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में डाल देते हैं बेटा, जब हम कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में डाल देते हैं तो बनता है बेटा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और बेटा यहां पर निकलती है हीट, यहां पर क्या निकलती है बेटा, हीट। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को ही बुझा हुआ चूना बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बुझा हुआ चूना बोलते हैं। तो इस तरीके से बुझा हुआ चूना बनाते हैं। कैसे बनाते हैं बता दिया, डिटेल में लेक्चर देखना है तो डीकंपोजिशन ऑफ रिएक्शन यानी विस्थापन अभिक्रियाएं देख लो या अपघटन अभिक्रियाएं देख लो, उसमें भी ये एग्जाम्पल देखने के लिए मिल जाएगा। पूरा का पूरा कोर्स जो कि पेड कोर्स था वो फ्री में प्लेलिस्ट पर मैंने कर दिया है बेटा। पूरा का पूरा कोर्स भी आपको देखना हो तो वहां पे जाकर आप देख लीजिए, या आपका भाई बहन कोई 9th या 10th में हो तो पूरा पेड कोर्स मैंने फ्री कर दिया, जाके देख लो वहां पर जाके बेटा, वहां पर देख लो। आज आओ बात करते हैं, अब हम बात करते हैं ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं क्या होती हैं, इनकी परिभाषा क्या है बेटा। वह अभिक्रियाएं जिसमें ऊष्मा का अवशोषण हो जाए, जिसमें ऊष्मा अवशोषित हो जाए, ये यहां पर लिखा हुआ है बेटा। ये अभिक्रियाएं क्या कहलाती हैं, ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं कहलाती हैं। ऊष्मा शोषी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल बताता हूं, आइए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जांपल बताता हूं जो बहुत ज्यादा बोर्डों में, बोर्ड के एग्जामों में पूछा गया है बेटा। वही एग्जांपल अभी मैंने कहा था ना कि बेटा ग्लूकोज इधर हो जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड इधर हो जाएगी, यही हुआ प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रियाओं में। बेटा प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रियाओं में जब हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और बेटा वाटर लेते हैं, हम लोग नहीं लेते, प्लांट लेते हैं बेटा, और उनको क्या मिल जाए, अगर उनको सनलाइट मिल जाए, अगर उनको क्या मिल जाए बेटा, सनलाइट मिल जाए, यानी सूर्य का प्रकाश मिल जाए, तो बेटा वो बदल जाएंगे किसमें, ग्लूकोज और ऑक्सीजन में। बस एक चीज याद रखना कि यहां पर जो सनलाइट मिल रही है इसी सनलाइट से ये हीट भी अवशोषित कर लेते हैं, यानी जो हीट इधर लगेगी ये अभिकारक की तरफ लगेगी, यानी कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और हीट, हीट कहां से आई, या सनलाइट से आई, ये मिलकर बेटा ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनाते हैं। बेटा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल था, और लाइम वाला यानी बुझा हुआ चूना, चूना वाला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जांपल था, उसको तो याद कर लेना, रट लेना। I hope ये पूरा का पूरा लेक्चर जो मैंने अभी लिया समझ में आया होगा। लेक्चर नहीं था बेटा, ये कॉन्सेप्ट बूस्टर सीरीज है जो हमने आपके लिए बनाई है। लगातार वीडियोज आ रहे हैं, चैनल से जुड़ जाएं, देखते रहें। एग्जाम से पहले पहले पूरी की पूरी साइंस का ऐसे ही कॉन्सेप्ट बूस्टर सीरीज रिलीज हो, मतलब पूरे के पूरे वीडियो डाल दूंगा बेटा, कहीं पर कोई भी दिक्कत नहीं होगी, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी किसी में भी नहीं। ठीक है बेटा, मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर पर। Thank you so much for watching, tata bye bye बेटा, बाय।